जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ahamad technology पे। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी तीन घंटे पहले, उसमें मैंने आपको बताया था कि आपका जो O लेवल का रिज़ल्ट है जनवरी 2024 का, वो नेलेट ने डिक्लेयर कर दिया है। लेकिन अगर आप नेलेट की ऑफिशियल वेबसाइट पर अपना रिज़ल्ट चेक करते हैं तो नेलेट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों, वो बिल्कुल भी ओपन नहीं हो रही है, वो अभी बिल्कुल बिज़ी है, ठीक है, वर्क नहीं कर रही है। तो मैंने आपसे ये कहा था कि जो नेलेट है वो एक दिन पहले या कुछ घंटे पहले जो रिज़ल्ट है O लेवल का और ए लेवल का, वो बच्चों की ईमेल आईडी पर सेंड किया जाता है। तो वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड, पीडीएफ के रूप में होता है आपका रिज़ल्ट, जितने भी पेपर आपने दिए हैं वो आपका, जैसे मैं आपको दिखा दूँ, देखिए इस तरीके से आपका रिज़ल्ट आपकी ईमेल आईडी पर पीडीएफ में सेंड किया जाता है। जितने पेपर भी आपने दिए होंगे उतने उसमें रिज़ल्ट होते हैं। बस इसमें क्या नहीं होता, इसमें सिर्फ ये नहीं होता कि कितने नंबर आपके थ्योरी में हैं और कितने नंबर आपके प्रैक्टिकल में हैं। तो ये कैसे पता चलेगा कि आपके कितने नंबर थ्योरी और कितने नंबर प्रैक्टिकल में है? तो ये आपके जो आप नेलेट की ऑफिशियल वेबसाइट से रिजल्ट चेक करोगे तो वहाँ से आपको ये डाउट आपका क्लियर हो जाएगा। नंबर आपके वहाँ पर शो होंगे, इस पीडीएफ में नंबर नहीं है, इसमें सिर्फ और सिर्फ आपका ग्रेड होगा और पास है या फेल ये लिखा होगा। तो बात कर लेते हैं एक एक करके आपके सभी डाउट पे, जो भी डाउट आपके मन में है रिजल्ट को लेकर, वो सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। ध्यान से वीडियो को देखिएगा, सुनिएगा। आप जब से मैंने वीडियो बनाई थी व्हाट्सअप पे बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं, सर हमारा रिजल्ट डाउनलोड कर दो, हमारा रिजल्ट चेक करके बता दो। तो अभी किसी का रिजल्ट भी चेक करके हम नहीं बता सकते, आपकी ईमेल आईडी पर ही आपका रिजल्ट नेलेट सेंड करेगा, ठीक है। बहुत से बच्चे जो ऐसे हैं जिन्होंने ईमेल आईडी रजिस्ट्रेशन के टाइम पे नहीं दी थी, तो आप अपनी ईमेल आईडी पे चेक करेंगे तो आपका रिजल्ट वहाँ पर नहीं मिलेगा, क्योंकि रिजल्ट उन्हीं बच्चों को मिलेगा जिन्होंने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे अपनी ईमेल आईडी दी थी। और जो इंस्टीट्यूट से O लेवल कर रहे हैं उनकी ईमेल आईडी जो है, इंस्टीट्यूट अपनी ईमेल आईडी डालता है उनके रजिस्ट्रेशन में, तो वो भी अपना रिजल्ट चेक नहीं कर पाएंगे। वो या तो इंस्टीट्यूट से कॉन्टैक्ट करें, उनकी ईमेल आईडी पर रिजल्ट गया होगा आपका पीडीएफ के रूप में, वहाँ से आप चेक करें। और जिन्होंने अपनी ईमेल आईडी दी थी और उनकी ईमेल आईडी पर फिर भी रिजल्ट नहीं आया है, तो आप थोड़ा वेट कर सकते हैं, हो सकता है आपका अभी नहीं आया हो। नेलेट जो है एक साथ सभी के नहीं देते रिजल्ट, थोड़ा थोड़ा करके, मतलब एक साथ सभी के नहीं करके बच्चों को पहले बहुत से कम बच्चों को दिया जाता है, उसके बाद आपका रिजल्ट भी आ जाएगा, ईमेल आईडी पर आ जाएगा पहले, ठीक है। ईमेल आईडी पर, सभी की ईमेल आईडी पर आएगा अगर आपने सही ईमेल आईडी दी होगी तो, ठीक है। थोड़ा वेट कर लीजिए। बात कर लेते हैं आपके जो रिजल्ट है वो किस किस का आया है। जो नेलेट है, बहुत से बच्चे ये कह रहे हैं कि डिस्ट्रिक्ट वाइज रिजल्ट आ रहा है, ऐसा नहीं है। बहुत से बच्चे यूपी के हैं, दिल्ली के हैं, तो नेलेट ऐसा नहीं करता कि डिस्ट्रिक्ट वाइज या स्टेट वाइज आपको रिजल्ट देगा। वो सभी के एक साथ रिजल्ट डिक्लेयर करते हैं, लेकिन कुछ बच्चों का पहले आ जाता है, कुछ बच्चों का बाद में आ जाता है, ठीक है। टेक्निकल इशू के कारण हो सकता है आपका लेट आ जाए, तो ये कारण है, आपका रिजल्ट भी आ जाएगा ईमेल आईडी पर। आप ये नहीं कह सकते कि आप दिल्ली वालों का पहले आया है, यूपी वालों का, ठीक है। दूसरी बात है, रिजल्ट केवल ईमेल आईडी पर आएगा ऐसा नहीं है। रिजल्ट पहले ईमेल आईडी पर आएगा, उसके बाद आप नेलेट की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर पाएंगे। जो नेलेट की टीम है वो अभी वर्क कर रही है रिजल्ट अपलोड करने में, आपका रिजल्ट में अभी थोड़ा टाइम लगेगा, हो सकता है आज पूरा दिन लगे और कल आपका रिजल्ट आए, ठीक है।
कल संडे है, संडे ऑफिस ऑफ रहेगा, तो आज ही आपका पूरा काम कर देंगे ये, और हो सकता है शाम तक आपको रिजल्ट देखने को मिले ऑफिशियल वेबसाइट पे। अभी अगर आप चेक करेंगे तो बिल्कुल भी साइट वर्क नहीं कर रही है, ठीक है। तो रिजल्ट केवल ईमेल आईडी पर आएगा ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपकी अगर ईमेल आईडी रजिस्टर्ड नहीं है या आपने ईमेल आईडी नहीं दी थी तो आप Nielit की ऑफिशियल वेबसाइट से भी चेक कर पाएंगे शाम में। हमारी ईमेल आईडी रजिस्टर्ड नहीं है तो बिल्कुल भी परेशान होने की आपको ज़रूरत नहीं है, मैं आपको बता चुका हूँ। जिन बच्चों की ईमेल आईडी रजिस्टर्ड नहीं है वो Nielit की ऑफिशियल वेबसाइट से अपना रिजल्ट चेक करेंगे बाद में। अभी आप वेट कीजिए, परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। क्या ईमेल आईडी ईमेल वाला जो रिजल्ट है वो फर्जी है? बहुत से बच्चे मुझे ये बता रहे हैं कि सर ये तो रिजल्ट फर्जी है, ठीक है, ये तो ऐसे रिजल्ट दे दिया किसी ने, हमारा जो रिजल्ट आएगा वो तो Nielit के ऑफिशियल वेबसाइट पर आता है। तो मैं आपको बता दूं, Nielit जो है एक दिन पहले या कुछ घंटे पहले आपका जो रिजल्ट है वो पीडीएफ के रूप में आपको ईमेल आईडी पर सेंड किया जाता है ओ लेवल और ए लेवल वाले बच्चों को, ठीक है। ये दो ये जो है 2023 से Nielit कर रहा है। तो जो ये रिजल्ट है ना आपका, ये बिल्कुल भी फर्जी नहीं है। ईमेल आईडी पर जो रिजल्ट आया है ये बिल्कुल सही रिजल्ट है। इसमें जो ग्रेड है वो ग्रेड है आपका, मतलब ये समझिए बात को, जो बच्चे फेल हैं वो फेल हैं, जिनके पास हो चुके हैं वो पास ही हैं। ऐसा नहीं है कि जो पास हैं वो फेल हो गए हैं और जो फेल हैं वो पास हो जाएंगे। अगर आप Nielit की ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक करोगे तो वहाँ पर कुछ और दिखाएगा, जो ईमेल आईडी पर रिजल्ट आया है वहाँ पर कुछ और दिखाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये जो रिजल्ट आया है ये बिल्कुल सौ परसेंट सही है। रिजल्ट Nielit की ऑफिशियल वेबसाइट पर कब आएगा? अगर देखिए आज सैटरडे है, Nielit की टीम आज वर्क कर रही होगी अकॉर्डिंग टू मी। अगर आज आपका रिजल्ट नहीं आता है तो कल संडे है, कल ऑफिस ऑफ रहेगा तो कल भी मुश्किल है, फिर मंडे को ही आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा ऑफिशियल वेबसाइट पर। लेकिन मुझे उम्मीद है कि आज शाम तक आपका रिजल्ट देखने को मिल सकता है, रात तक, ठीक है। जो बच्चे फेल हो गए हैं अब वो क्या करेंगे, देखिए पहले आप क्या करवा सकते थे, रिटोटलिंग करवा सकते थे जब आपके एग्जाम ऑफलाइन होते थे। और रिटोटलिंग का मतलब होता है कि आप अपनी कॉपी दोबारा से चेक करवा सकते थे। लेकिन अब आपका रिजल्ट ऑनलाइन कंप्यूटर पे होता है, थ्योरी का भी और प्रैक्टिकल का भी, तो रिटोटलिंग का तो सिस्टम खत्म ही हो गया है। अब आप रिटोटलिंग नहीं करवा सकते हैं और रिटोटलिंग करवाने का फ़ायदा भी नहीं है। जो बच्चे पहले रिटोटलिंग करवाते थे, अपनी कॉपी रिचेक करवाते थे, उसमें से केवल 98% बच्चों का सेम ग्रेड होता था, जो पहले है वही, यानी फेल है तो फेल, बी है तो बी, सी है तो सी। 2% बच्चे ऐसे होते थे जो पास पहले फेल हैं वो पास हो गए हैं, ठीक है, या जिनका कुछ अच्छा ग्रेड नहीं था उन्होंने रिचेक कॉपी करवाई तो उनका थोड़ा अच्छा ग्रेड आ गया। तो अब आप अगर फेल हो गए हैं तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अब आपको फिर से ही दोबारा से पेपर लॉक करने पड़ेंगे, दोबारा से आपको जो है एग्ज़ाम देने पड़ेंगे। क्या रजिस्ट्रेशन भी दोबारा से ही करना पड़ेगा? रजिस्ट्रेशन आपको दोबारा से नहीं करना, इसी रजिस्ट्रेशन नंबर से आपके दोबारा से पेपर लॉक हो जाएंगे। आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है ये पाँच साल तक वैलिड होता है, पाँच साल के अंदर अंदर आप कभी भी अपने पेपर लॉक करके पास कर सकते हैं, ठीक है। जिन बच्चों के मान लीजिए दो पेपर पास हो गए हैं या तीन पेपर पास हो गए हैं और एक में फेल हो गए हैं, तो क्या जिन तीन पेपर में पास हुए हैं क्या वो भी फिर से देने पड़ेंगे? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपने चार पेपर लॉक किए थे, चार में से तीन में पास हैं, एक में फेल है, तो जिसमें आप फेल हैं केवल उसी पेपर को आपको दोबारा से देना है, बाकी के पेपर आपको दोबारा से नहीं देने हैं। और जो जो बच्चे थ्योरी में पास हैं मान लीजिए और प्रैक्टिकल में फेल हैं तो आपको थ्योरी और प्रैक्टिकल फिर से दोनों देने पड़ेंगे दोनों। जो बच्चे प्रैक्टिकल में पास हैं थ्योरी में फेल हैं तो फिर भी आपको दोनों ही देने पड़ेंगे। कहने का मतलब यह है अगर आप फेल हैं किसी भी मॉड्यूल में किसी भी पेपर में तो आपको उसका प्रैक्टिकल और उसका थ्योरी पेपर दोनों देने पड़ेंगे, ये बात भी आप समझ लीजिए, ठीक है। तो और भी कोई अगर आपके मन में डाउट है तो हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। और जो बच्चे पास हो गए हैं उन सभी को बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन। जिन बच्चों ने मेहनत की है उनका सच में अच्छा ग्रेड आया है और वो पास हो गए हैं। ये ये आप देख रहे हैं ये जो रिजल्ट है जिस बच्चे का, इन्होंने जो है प्रैक्टिकल में अच्छी मेहनत नहीं की थी, ये मेरे टच में थे, इन्होंने बताया था। ये जो थे मतलब ये इस मैं इस धोखे में रहे कि प्रैक्टिकल पे पैसे वगैरह लेके पास कर लेंगे या पैसे दे देंगे वहाँ पे, और इनके साथ धोखा ये हुआ कि वहाँ पर पैसे वगैरह नहीं लिए गए। जो इन्होंने पढ़ के गए थे ईमानदारी से पढ़ा तो इन्होंने कुछ है ही नहीं। आप जानते हैं जब पैसे के भरोसे कोई बच्चा जाएगा तो पढ़ के क्यों जाएगा जब हम पैसे दे के पास हो रहे हैं, तो वहाँ पर पैसे नहीं लिए गए, प्रैक्टिकल में कुछ किया नहीं, तो इसलिए फेल हो गए हैं, ठीक है। इनके थ्योरी में अच्छे नंबर होंगे लेकिन वो बाद में पता चल पाएगा कि कितने नंबर हैं इनके। आपके मन में और कोई भी डाउट है रिजल्ट से रिलेटेड आप हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। व्हाट्सअप नंबर है हमारा eight five zero five eight four eight nine six eight. हमारे व्हाट्सअप नंबर पे भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉल कोई ना करे, कॉल होगी भी नहीं क्योंकि इनकमिंग बंद है, रिचार्ज नहीं है, ठीक है। और जो बच्चे दो पेपर पास कर लिए हैं जिन बच्चों ने, वो अपना प्रोजेक्ट अभी सबमिट करवा लें, बाद में हो सकता है कोई वैकेंसी आ जाए और आपको सर्टिफिकेट की ज़्यादा ज़रूरत नीड हो, तो इससे प्रोजेक्ट सबमिट अगर आप अभी करवा लेते हैं इससे एक फ़ायदा होगा कि जो भी मान लीजिए वैकेंसी आती है और आपने प्रोजेक्ट सबमिट कर रखा है और आपने चारों पेपर पास कर लिए हैं तो आपका जो सर्टिफिकेट है Nielit जल्दी जारी कर देता है। लेकिन आपने मान लीजिए चारों पेपर पास कर लिए हैं और आपने प्रोजेक्ट सबमिट नहीं किया था तो आपका सर्टिफिकेट फिर लेट आएगा, क्योंकि पहले आप प्रोजेक्ट सबमिट करेंगे, वो सबमिट होगा एक हफ्ते के अंदर, उसके बाद Nielit आपका सर्टिफिकेट जारी करता है। तो जो बच्चे दो पेपर पास जिन जो बच्चे दो पेपर में पास हैं वो अपना प्रोजेक्ट अभी सबमिट करवा सकते हैं। प्रोजेक्ट सबमिट करने के लिए आप अपना आईडी पासवर्ड हमें व्हाट्सएप पे भेज सकते हैं अपना। जिन बच्चों के पास पासवर्ड नहीं है, जो बच्चे इंस्टीट्यूट से O लेवल कर रहे हैं, वो भी अपना प्रोजेक्ट सबमिट करवा सकते हैं। आपका प्रोजेक्ट भी हंड्रेड परसेंट हम सबमिट कर देंगे जिन बच्चों के पास पासवर्ड नहीं है, क्योंकि इंस्टीट्यूट वाले जो हैं वो ज़्यादा फीस मांगते हैं बच्चों से प्रोजेक्ट सबमिट करने की, पंद्रह सौ, दो हज़ार, पच्चीस सौ, तीन हज़ार तक पैसे मांगते हैं। और आपका हम जो प्रोजेक्ट है वो केवल पाँच सौ रुपये में सबमिट कर देंगे। इसमें आपकी हंड्रेड रुपये Nielit की फ़ीस भी इंक्लूड होगी। टोटल पाँच सौ रुपये में आपका प्रोजेक्ट सबमिट हो जाएगा। आप आपको क्या करना है, पाँच सौ रुपये के देने के बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, ना आपको फाइल बनानी है, ना आपको कहीं जाना है, ना आपका वाइवा होगा, कुछ भी नहीं होगा। केवल आपको व्हाट्सएप पे अपनी रजिस्ट्रेशन नंबर और अपना पासवर्ड हमें भेजना है। आपका जो प्रोजेक्ट है वो पाँच सौ रुपये में सबमिट हो जाएगा। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। हमने लगभग लगभग अभी हम आपको बता दें लगभग लगभग बारह सौ से तेरह सौ बच्चों का प्रोजेक्ट सबमिट कर दिया है। दो हज़ार तेईस से हमने प्रोजेक्ट सबमिट करना स्टार्ट किया है, पहले सबमिट नहीं करते थे। दो हज़ार तेईस से हमने स्टार्ट कर दिया है प्रोजेक्ट सबमिट का भी काम। अब चाहे आपका प्रोजेक्ट O लेवल का हो चाहे ए लेवल का हो, सभी का सबमिट हो जाएगा। ये बात आप अपने दोस्तों को भी बता सकते हैं कि जो बच्चे इंस्टीट्यूट से अवेलेबल कर रहे हैं और उनके इंस्टीट्यूट वाले ज़्यादा फीस मांगते हैं प्रोजेक्ट सबमिट की 500 से ज़्यादा, तो वो हमसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट करें। हमारे व्हाट्सअप नंबर आप उनको दे सकते हैं और वो हमसे अपना प्रोजेक्ट सबमिट करवा सकते हैं। प्रोजेक्ट की सौ परसेंट की जिम्मेदारी होती है सबमिट करने की। अब बहुत से बच्चों के मन में ये डाउट होता है कि हम इंस्टीट्यूट से अवेलेबल कर रहे हैं और अगर हम अपना प्रोजेक्ट आपसे सबमिट करवाते हैं तो हमारे इंस्टीट्यूट वाले हमें कुछ बोलेंगे तो नहीं, या वो हमारा प्रोजेक्ट कैंसिल तो नहीं कर देंगे, या हमारा सर्टिफिकेट रिजेक्ट तो नहीं कर देंगे। तो देखिए, अब मैं आपको बता दूं, एक सिंपल सी बात है, जो बच्चे हमसे अपना प्रोजेक्ट सबमिट करवाएंगे और उनके चार पेपर पास है तो उनका सर्टिफिकेट हम डाउनलोड करके देंगे, ये हमारी जिम्मेदारी हो जाएगी। फिर अगर आप डरते हैं इंस्टीट्यूट वालों से कि सर्टिफिकेट नहीं देंगे, रोक लेंगे, तो सर्टिफिकेट आप हमसे ले सकते हैं। और एक बात मैं आपको बता दूं, ओ लेवल हो या ए लेवल, आपका जो सर्टिफिकेट है वो Nielit की ऑफिशियल वेबसाइट पे अपलोड होता है, वहीं से आपको डाउनलोड करना होता है। कोई भी इंस्टीट्यूट अपनी तरफ से आपको सर्टिफिकेट नहीं देता है और ना ही इंस्टीट्यूट का नाम होता है सर्टिफिकेट पे, ना उसकी मोहर होती है, ना सिग्नेचर होते हैं, कुछ भी नहीं होता है। सिर्फ और सिर्फ Nielit के सिग्नेचर होते हैं, डिजिटल होते हैं वो भी। और आपको जो है Nielit की ऑफिशियल वेबसाइट से ही आपका जो सर्टिफिकेट है वो डाउनलोड करना होता है, ठीक है। तो ये आप इससे ना डरें कि आपका प्रोजेक्ट सबमिट अगर कोई और कर देगा तो आपका सर्टिफिकेट जो इंस्टीट्यूट वाले वो रोक लेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। और भी कोई आपके मन में डाउट है तो आप पूछ लीजिएगा कमेंट बॉक्स में या हमारे व्हाट्सअप नंबर पे जो है eight five zero five eight four eight nine six eight, वहाँ पे आपको रिप्लाई मिल जाएगा। उम्मीद है आपको ये बातें समझ में आई होंगी। जो बातें मैंने आपको बताई हैं ये सारी बातें आपके काम की हैं, रिजल्ट से रिलेटेड हैं और प्रोजेक्ट से रिलेटेड हैं। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। लाइक कर दें सभी बच्चे और शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।